अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. उससे पहले मेरे रेसिपी को लाइक कर दीजिए, मेरे रेसिपी को शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell icon को दबा दीजिए। आज हम बनाने वाले शाही खीर कम इंग्रेडिएंट्स से, हमारे घर में जो अवेलेबल होता है उसी इंग्रेडिएंट्स से, बहुत ही इजी 10 मिनटों में बनेगी। इसके लिए मैंने लिया है फुल फ्लैट क्रीम, ये आधा लीटर है और चितले का है, आप कोई भी कंपनी का ले ले सकते हैं, लेकिन फुल फैट क्रीम लीजिएगा। ये 50 ग्राम मावा है, ये 4 से 5 टेबलस्पून चावल है, बासमती चावल लीजिएगा, इसे भिगो दीजिए। और 10 से 12 मेरे बादाम है, ये कुछ केसर है और ये 1 टेबलस्पून हमारा मिल्क पाउडर है। तो मैंने इसे बादाम को और चावल को भिगो के रखा था आधा घंटा पहले, तो मैं इसे अभी पीस लूँगी। इसे मैंने धोया नहीं है, सुखाया नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। मैंने कढ़ाई ली है, आप हैवी बॉटम लीजिएगा क्योंकि जल सकता है। उसके अंदर मैंने मेरा दूध ऐड कर दिया है, आधा लीटर फुल फैट क्रीम लीजिएगा, इससे खीर अच्छी गाढ़ी बनती है और हमें कुछ ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। बस अभी हमें इसे बॉईल करना है, पकने रख दीजिए और बीच-बीच में इसे अच्छे से हिलाते रहिएगा, वरना नीचे से खीर लग जाएगी और आपके खीर का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो हमें इसे नीचे से अच्छे से हिला लेना है और हमें इसे एक बॉईल लाने देने हैं। जब तक हमारा दूध पकता है तब तक हम चावल के और बादाम की पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मेरी पेस्ट अच्छी बन चुकी है, एकदम बारीक फाइन पेस्ट बनाइएगा, पानी डालकर बनाइएगा या दूध डालकर बनाइए, एकदम फाइन पेस्ट बननी चाहिए। हमारा दूध बॉईल हो चुका है एक टाइम, इसे हमें स्टर करना है नीचे से ताकि ये नीचे से लगे नहीं। अभी ये गर्म दूध हम लोग जो हमने मिल्क पाउडर लिया था 1 चम्मच, उसमें डालेंगे और लम्स नहीं पड़ेगी, 3 से 4 चम्मच डालना है और लम्स नहीं पड़े ऐसे मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा दूध मिल्क पाउडर को, लम्स नहीं आने चाहिए, उसमें कुछ गांठें नहीं होनी चाहिए। इतना हिला लेके अच्छे से मिक्स करके कोई भी चम्मच से या मिक्स से उसे मिक्स अच्छे से कर लीजिएगा। हम उसे मिक्स करेंगे अच्छे से। मिक्स हो जाने के बाद हमारे जो ये बॉइलिंग दूध है इसके अंदर हम उसे ऐड करेंगे। ये स्टेप करने से आपकी गाढ़ी खीर गाढ़ी बनती है, आपको खीर को ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता है जो आप आधा घंटा पकाते हैं गाढ़ा पर आने के लिए। ये स्टेप, ये अगर हम एक स्टेप कर लेंगे तो हमारी खीर अच्छी गाढ़ी पकेगी और ज़्यादा पकाना भी नहीं पड़ेगा। 10 मिनट में बन जाती है मेरी। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, आपकी खीर भी 10 मिनट में रेडी हो जाएगी। तो देखिए इसमें मैंने ऐड किया है वो जो चावल और हमने जो बादाम पीसे थे उसकी पेस्ट। चावल को मैंने सुखाया नहीं है, जस्ट भिगो के पीस लिया है और हमने उसी के अंदर ही बादाम भी पीस लिए हैं ताकि हमारी जो खीर है वो गाढ़ी बन सके। पाँच मिनट में ये चावल और हमारे जो बादाम है वो पक जाएंगे। चावल डालने के बाद इसे लगातार हिलाते रहिएगा, नहीं तो नीचे चावल लग जाएंगे और आपकी खीर जल जाएगी। तो इसे बस हिला लेना है अच्छे से। और देखिए ये ट्रांसफ़र होने आए हमारे चावल, हाथ से चेक कर लीजिए तो चावल पकेले आपको महसूस हो जाएंगे। तो मेरे चावल अच्छे से पक चुके हैं। इस स्टेज पे मैं ऐड करूँगी हमारा खोया मावा। ये होममेड है, आप रेडीमेड भी ले सकते हैं। आ, इसे बस अभी हम लोग ऐड करेंगे दूध में और मावा डाल के भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसे हिलाते हुए अच्छे से पका लेना है। ये इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, इसके जो लम्स नहीं पड़ने चाहिए, ये गांठें रहने नहीं चाहिए। बस इसे दूध में अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से हिला लेंगे और इसको एक स्टर करते रहिएगा, नीचे से लगना नहीं चाहिए। तो इसे अच्छे से मैंने पका लिया है और देखिए मिक्स कर देंगे हम लोग ऐसे चम्मच के हेल्प से। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि ये नीचे लगे नहीं। हमारा दूध, मावा और चावल और बादाम अच्छे से पक चुके हैं। इसे बस एक बॉईल लेना है। इसमें मैंने जो आपको केसर बताया था, आप वो केसर मैंने भिगो के रखा था, वो केसर इसमें डाल दिया है। केसर सिर्फ कलर देगा और टेस्ट देगा हमारे खीर को। बस अभी हमें ऐसे ही मिक्स हिलाते हुए मिक्स करना है। देखिए मेरी खीर पाँच मिनट ही हो गई है पर कितनी गाढ़ी हो चुकी है। बस अभी हमें इस, इसी स्टेज पे शक्कर डालने हैं। मैंने पाँच से छः टेबलस्पून शक्कर डाली है। आप आपके हिसाब से मिठास ऐड कम ज़्यादा कर सकते हैं। शक्कर बाद में ऐड कीजिएगा, हम पहले दूध में ऐड करेंगे तो हमारी खीर पतली बनेगी। कभी भी पूरी तरह से हमारे चावल और मावा सब दूध पक जाए उसके बाद ही शक्कर ऐड कीजिएगा, इससे आपकी खीर पतली नहीं होगी। ये देखिए मैंने फाइव मिनट ही और पकाया है और हमारे खीर को कितना अच्छा कलर आया है केसर से भी, और हमारी खीर कितनी गाढ़ी बनी है, लग रही है ना शाही खीर। तो इसी तरीके से मेरे ट्रिक एंड टिप्स फॉलो करते हुए ज़रूर बनाइएगा, मेरे शेयर को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी ईद उल मिलाद के नबी के मौके पे इस, आप ये वाली खीर मेरे हिसाब से बनाइएगा, आप बहुत टेस्टी बनेगी। बस एंड में हम लोग ऐड करेंगे एक आधा टीस्पून हमारा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से घोल लेना है ताकि ये दिखे नहीं, और खीर को एक उबाल आने तक पका लेना है। इसमें आप ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, पर हमने पेस्ट डाली है तो बस मैंने इसे सर्व किया था गर्मा गर्म पूरी के साथ, हमारे घी की पूरी के साथ, और ऊपर से गार्निश किया था बादाम के, बादाम से। और ये देखिए मेरी शाही खीर कितनी डिलीशियस, कितनी इजी और कितनी अच्छी लग रही है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे ऐसे ही सपोर्ट कीजिए। Thank you.